Welcome to Siddiqui's classes. आज हम पढ़ेंगे lactation. Lactation क्या होता है, सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं, फिर इंग्लिश में पढ़ेंगे क्या है। तो lactation होता है मिल्क का प्रोड्यूस होना, producing milk end of the pregnancy. जब प्रेगनेंसी के लास्ट डे चलते हैं तो उसमें मिल्क प्रोड्यूस होता है, जिस प्रोसेस को हम lactation कहते हैं।
The mammary gland of the female undergo differentiation during pregnancy. कि जो मैमरी ग्लैंड है फीमेल के, उसमें क्या आता है, काफ़ी सारे चेंज आते हैं प्रेगनेंसी के टाइम पे, एंड स्टार्ट प्रोड्यूसिंग मिल्क। और जब वो चेंजेस आते हैं उसके मैमरी ग्लैंड में, क्या स्टार्ट हो जाता है, हमारा मिल्क बनना स्टार्ट हो जाता है toward the end of the pregnancy by the process called lactation. और इसी प्रोसेस को हम lactation कहते हैं, जब हमारा मिल्क बनना प्रोड्यूस हो जाता है। This help the mother in feeding the newborn. अब ये जो lactation से हमारा मिल्क बना, ये मिल्क हमारा हेल्प करता है फीडिंग कराने में जो भी न्यूबॉर्न होता है उस टाइम पे, जो भी बेबी होता है उसके लिए। The milk produce during the initial few day, कि जो शुरू के दिन मिल्क प्रोड्यूस होता है उसका एक स्पेशल नेम है जिसको हम कहते हैं colostrum. ये शुरू के कुछ ही दिन होता है, फिर बाकी जो होता है वो फिर वो नॉर्मल मिल्क होता है। तो ये मिल्क क्या होता है, विच कंटेन सेवरल एंटीबॉडीज़, जिसमें क्या होती है इस colostrum में सेवरल एंटीबॉडीज़ होती है जो बीमारी से लड़ती है न्यूबॉर्न बेबी के। और ये येलो कलर का होता है हमारा colostrum और थोड़ा गाढ़ा होता है। Absolutely essential to develop resistance, और ये पूरी तरह से ज़रूरी होता है बेबी में रेजिस्टेंस डेवलप करने के लिए। मतलब अगर कोई उसको छोटे मोटे बुखार वगैरह जो आता है वो खुद ब खुद ठीक हो जाए, उसका रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए, ग्रो करने के लिए ज़रूरी होता है फॉर द न्यूबॉर्न बेबीज़।